स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल रस्तोगी कोचिंग में। यूपी बोर्ड से बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुका है और देख सकते हैं क्या बड़ी खुशखबरी आया हुआ है। कक्षा 9 से इंटर तक के छात्रों की ओएमआर सीट पर होगी परीक्षा। तो यूपी बोर्ड में जो है कक्षा 9 से लेकर के कक्षा 12 तक के सभी विद्यार्थियों को अब परीक्षा जो होगा ओएमआर सीट पर परीक्षा कराया जाएगा। तो यह खबर कहाँ से प्रकाशित हुआ है, तो देख सकते हैं खबर लखनऊ से प्रकाशित हुआ है। सरकारी माध्यमिक स्कूलों में अब कक्षा 9 से लेकर इंटर तक के विद्यार्थियों की परीक्षा article mark reader OMR sheet पर होगी। सरल ऐप के माध्यम से इसका मूल्यांकन किया जाएगा। मतलब एक ऐप भी बनाया गया है, उस ऐप का नाम है सरल ऐप। सरल ऐप के माध्यम से जो है उसकी कॉपी को जो है मूल्यांकन किया जाएगा। इस ऐप के माध्यम से मूल्यांकन किए जाने में काफ़ी कम समय लगेगा और विद्यार्थियों ने कक्षा में क्या कुछ सीखा है वह सामने होगा। यही नहीं, इस ऐप की मदद से मूल्यांकन किए जाने की पूरी व्यवस्था पारदर्शी होगी। विद्यार्थियों के रिजल्ट भी इसी की मदद से उपलब्ध कराया जाएगा। महानिदेशक स्कूल शिक्षा विजय किरण आनंद ने बताया कि अभी परिषदीय स्कूलों में कक्षा एक से कक्षा आठ तक के विद्यार्थियों के परीक्षा ओएमआर सीट पर ली गई है। अब नए शैक्षिक सत्र 2023-24 में इसका दायरा बढ़ाकर कक्षा 9 से कक्षा 12 तक कर दिया गया है। मतलब 2023-2024 की जो परीक्षाएं होंगी वह परीक्षा ओएमआर अब सीट पर परीक्षा होगा। यह नियम जो है 2024 में जो एग्जाम होगा वह जो है नियम लागू किया जाएगा। 2023 में जो परीक्षाएं होंगी अभी यह परीक्षा कक्षा 12 तक जो है ओएमआर सीट पर नहीं होंगी। 2024 में जो परीक्षाएं होंगी वह परीक्षा कक्षा 9 से लेकर के कक्षा 12 तक की परीक्षा ओएमआर पर परीक्षा कराई जाएंगी। तो यह यूपी बोर्ड से बहुत बड़ी खुशखबरी आया हुआ था। तो यह खुशखबरी आप सभी विद्यार्थियों को कैसा लगा, आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यूपी बोर्ड का पल पल का खबर इस चैनल के माध्यम से देता रहता हूँ। मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।